नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक झाड़ी नुमा पौधा लेकर आया हूँ और खूबसूरत सुंदर सुंदर फूलों से लदा हुआ है और दिखने में बहुत ही घना है, इसलिए इसे घनेरी नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह पौधा पूरे भारत में पाया जाता है। इसके बहुत सारे प्रजाति होते हैं जिनमें अलग-अलग रंगों के फूल खिलते हैं। इसके फूलों का रंग रूप बहुत ही खूबसूरत और सुंदर सुहाना दिखाई देता है। सफेद फूल भी होता है, काला फूल भी होता है और इस तरह से जो आप देख रहे हैं रंग बिरंगी फूल, यानी यह फूलों का एक सुंदर पौधा है। दोस्तों, इसके फूल तो छोटे-छोटे होते हैं लेकिन गुच्छों में होते हैं और इसके फल भी गुच्छों में होते हैं। मैं आपको फल भी दिखाऊंगा। फल जब कच्चा होता है तो हरा हरा होता है और जब पक जाता है तो काला हो जाता है। दोस्तों, इसका फल खाने में मीठा लगता है और स्वादिष्ट भी। दोस्तों, यह पौधा तीन फुट से लेकर पाँच फुट तक ऊंचा पाया जाता है। दोस्तों, यूं तो बरसात के दिनों में यह पौधा अपने आप उगाता है, पैदा हो जाता है, लेकिन सालों साल हरा भरा रहता है। यह एक तरह से बारहमासी पौधा है, इसीलिए इस पौधे को लोग अपने खेत को घेराव में लगाते हैं या बाग बगीचों में घेराव को लगाते हैं। दोस्तों, इसके पत्ते भी बहुत खूबसूरत पुदीना के पत्तों से मिलते जुलते दिखाई देते हैं। और हाँ दोस्तों, इसमें गजब का खुशबू होता है। इस पौधे के करीब जाते ही समझ लीजिए आपका मन मोह लेगा, इतना खुशबूदार यह पौधा होता है। लेकिन हाँ दोस्तों, जहाँ इसकी खुशबू इंसानों को भाता है, अच्छा लगता है, वहीं जानवरों को अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए जानवर इस पौधे को खाते नहीं हैं, इसके खुशबू को पसंद नहीं करते हैं। दोस्तों, इस पौधे को अलग-अलग नामों से भी लोग जानते हैं, जैसे कि बहुत लोग इसे राई मुनिया कहते हैं, क्योंकि इसमें गुच्छेदार फल लगते हैं। राई से बड़ा-बड़ा होता है, राई मीन्स सरसों होता है, सरसों से काफी बड़ा-बड़ा इसका फल होता है, लेकिन लोग इसे राई मुनिया के नाम से जानते हैं और कहीं-कहीं इसे पुटूस कहते हैं और अंग्रेजी में इसका नाम है लंटाना। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा तो इसके पत्तों का यह है कि अगर इसके पत्तों को मसल कर नाक द्वारा सूंघा जाए, इसके महक को खींचा जाए नाक द्वारा, तो दिमाग में पहुंचते ही दिमाग का दर्द यानी मस्तिष्क पीड़ा हर लेता है। दोस्तों, सर दर्द मात्र इसके पत्तों को मसल कर सूंघते ही ठीक हो जाता है।
दोस्तों, सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से फ़ायदा होता है। काढ़ा बनाने का तरीका यह है कि इसके पत्तों को ले लीजिए, करीबन पाँच छः पत्ता लेकर 200 सौ पानी में पकाइए, तीन हिस्सा पानी जला दीजिए, एक हिस्सा बचने के बाद आप चाय जैसा उसे पी जाइए। तो आपका सर दर्द, बदन दर्द और बुखार भी उतर जाएगा, सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाएगा। इतना फ़ायदेमंद होता है यह पत्ता, जिसे हम घनेरी के नाम से जानते हैं। दोस्तों, इसके कोमल नाजुक लकड़ियों को चबाने से दांत का दर्द दूर होता है और बहुत से लोग इसके डंटल के दतून भी करते हैं दांतों को चमकाने के लिए। तो दोस्तों, इसके डंटल के दातून करने से दांतों का रोग जाता है। दांतों का रोग जैसे पैरिया रोग है या दांतों से खून मवाद का आना, वो सब दूर हो जाता है। इतना फ़ायदेमंद होता है इसके डंटल दतून। दोस्तों, फोड़ा फुंसी में भी आप इसके पत्तों को पीस कर लेप लगाते हैं तो फोड़ा फुंसी भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, मच्छर भगाने के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। करना आपको यह है कि इसके पत्ता और डंटल को तोड़कर सुखा लीजिए। सूख जाने के बाद उसमें आग लगा दीजिए। इस पौधे से निकलने वाला धुआँ मच्छर को भगाने का काम करता है। दोस्तों, अगर किसी को दर्द सूजन है तो आप इसके पत्तों काढ़ा बनाकर उस जगह पर सिकाई कीजिए जहाँ पर दर्द हो, सूजन हो तो वह भी उतर जाता है, वहाँ भी फ़ायदा होता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह पौधा भी बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ है। तो दोस्तों, इस पौधे के फल, फूल, पत्ती और डंटल सभी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। क्योंकि बहुत बार हमने इसका फल भी सेवन किया है और इसके डंटलों का दतवन भी किया है। दोस्तों, इस पौधे के डंटल का स्वाद हल्का मीठा लगता है और दांत को साफ़ करने में ब्रश का रूप ले लेता है, जब हम इसे दांतों से चबाते हैं। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.